हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज का जो वीडियो है इसमें मैं ट्वेल्थ का इंटर का जो आर्ट्स का एग्ज़ाम हुआ है, हिंदी का लैंग्वेज का एग्ज़ाम था, जिसमें अभी मैं हिंदी के आंसर की को बताऊंगी। और अगर आपको अपने सेट का, सेट आई का है, अपने सेट का, या अगर आपका इंग्लिश था तो आंसर की चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर आप अपना क्वेश्चन पेपर सेंड कर सकते हैं, फिर मैं उसका आंसर बताऊंगी। ये आंसर हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए। हाँ, एक दो में अगर आपको लगे कि गलत है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। पहला क्वेश्चन है, भूषण की कविता है। देखिए, बहुत सारे लोग इसका मातृभूमि बता रहे थे, लेकिन मातृभूमि नहीं है भूषण की कविता। मातृभूमि मैथिली शरण गुप्त की है, तोड़ती पत्थर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। इसका होगा ऑप्शन ए कविता, यह एक छंद है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, कमल का पर्यायवाची शब्द है। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए सरोज। तो बहुत इजी है, हम सभी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, चतुर्भुज कौन कौन सा समास है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तत्पुरुष। क्वेश्चन नंबर चार है, मलिक मोहम्मद जायसी कैसे कवि हैं? तो मलिक मोहम्मद जायसी कृष्ण मार्गी कवि है। ठीक है, कृष्ण मार्गी कवि है मलिक मोहम्मद जायसी। क्वेश्चन नंबर छः है, भगत सिंह, क्वेश्चन नंबर पाँच है, भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे? इसका आंसर होगा option A Chandrashekhar Azad. Question number छः है, कायर का विलोम होता है। कायर का वि, विलोम होगा बहादुर। चिरीमार कौन सा समास है? चिरीमार तत्पुरुष समास है। क्वेश्चन नंबर आठ है, सुंदर का पर्यायवाची है। सुंदर का पर्यायवाची शब्द मनोहर है। राजेंद्र का संधि विच्छेद राजा जोर इंद्र, राज जोर इंद्र, राजेंद्र। ऑप्शन ए इसका आंसर होना चाहिए, राज जोर इंद्र, राजेंद्र। क्वेश्चन नंबर दस है, जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में कहा जाता है, उसके लिए जो बहुत बोलता है उसको एक शब्द में बाचाल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अजन्म कौन सा समास है? अजन्म अजन्म अव्ययी भाव समास है। क्वेश्चन नंबर बारह है, सिपाही की मां निम्नांकित में से कौन है? विष्णु। तिरिच के रचनाकार है, तिरिच के रचनाकार है, तिरिच के रचनाकार ऑप्शन डी इसका आंसर होगा उदय प्रकाश। क्वेश्चन नंबर चौदह है, चक्रपाणी कौन सा समास है? चक चक्रपाणी कर्मधारय समास है, सॉरी तत्पुरुष समास है चक्रपाणी। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है? प्रति। हाथ पैर कौन सा समास है? द्वंद्व।
दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ है भूखमरी की स्थिति या लाचार होना। इस दोनों में थोड़ा सा डाउट है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। फणीश्वर नाथ रेणु की रचना मैला आंचल है। आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द है नास्तिक। रघुवीर सहाय ने किस विषय में एमए किया था? तो इन्होंने अंग्रेजी में एमए किया था। बहुत सारे आदमी कंफ्यूज है, सोचते हैं कि इन्होंने तो हिंदी विषय में लिखा है, हिंदी से संबंधित लोग हैं, लेकिन इन्होंने एमए जो किया है अंग्रेजी भाषा में किया है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, किस कवि का मूल नाम बैजनाथ मिश्र है? इसका आंसर है option B Nagarjuna. Question number बाईस है, छात्रों के रहने का स्थान कहलाता है छात्रावास। तेईस नंबर क्वेश्चन है, किस रचनाकार की पंक्तियां है? नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। इसका आंसर होगा option A Premchandra. Question number चौबीस है, तपोबल का संधि विच्छेद है तपो जोरबल, तपोबल। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, उपवन में कौन सा उपसर्ग है? उप। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, प्रेमचंद्र की रचना है पूस की रात। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है लालच देना। तुलसीदास कैसे कवि माने जाते हैं? तो तुलसीदास रहस्यवादी कवि और समन्वयवादी समन्वयवादी कवि में थोड़ा डाउट है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका रहस्यवादी होना चाहिए। ओ सदा नीरे के लेखक है जगदीश चंद्र माथुर। तो बाकी जो इसमें क्वेश्चन है वो अभी तक मेरे पास नहीं आया है। बाकी बचे हुए क्वेश्चन को भी आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसमें भेज सकते हैं। और साथ में और भी सेट का अगर आपको answer key चाहिए या आगे भी जो एग्जाम होने वाला है उसका answer key चाहिए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।